खाल के सब ताहम में मांडिया में हनुमान धोजा नहराए गया और उसके बाद प्रश्वासन ने इसे हटा दिया था मामली को लिकर बीजेपी और जेडियेस ने राजिपन में प्रदर्शिन किया इसी वीवात के बाद उत्तर कंडर्ड से एक और विवास सामने आया जब जिला प्रशासन एक सर्कल से वी सावरकर की नेम प्रेट हटा दी इसी वीच बैंगलूरू के शिवाजुनगर में लाम पोस्ट पर हरा जंडा रगाने को लेकर बीजेपी ने सवाल उठाए मंगलबार को उत्तर कंडर्ड जिले में टेंगेनार गुडी ग्राम पंचायत में उससे में तनाव फैल गया जब ग्राम पंचायत अधिकारियों ने पुलिस के साथ मिलकर धोज सावरकर की नेम प्रेट हटा दी बीजेपी कार करताओं और कुछ पंचायत सदस्यों ने गिरोध प्रद्शन के और दावा किया कि प्रशासन इस धोज स्थाने के लिए 2022 में निमती दी और सरक्ल का नाम वीर सावरकर सरकल रखा जाएगा हाला कि जिला प्रशासन के अनुसार 25 से दस्यों ने धोज स्थम के निर्मान और सरकल का नाम वीर सावरकर सरकल रखने के लिए कोई अनमती नहीं नहीं थी पिछले सब्ता कुछ स्थानिय ग्रामनों ने धोज स्थम का निर्मान किया था और उस पर भगवा जंडे और वीर सावरकर के नेम पर लगा दी थी धोज स्थम के निर्मान के तुरंद बाल जिला अदिकारी आये और सरशना को हटा दिया फिर से धोजस्तम का निर्मान शिरू हुआ, इसके बाद जिला अधिकारी मौके पर पहुचे या और उने रोका, लेकिन तब तक उन्होंने धोजस्तम खड़ा कर दिया बढ़ते विवाद को लेकर जिला प्रशासन उठाए ये कदम, बढ़ते विवाद के बीच जिला प्रशासन ने पंचायत में ऐसे सभी सरशनाओ को 15 दिनों की भीतर रनुमती दस्तावेच बेश करने के लिए नोटिस जारी करने का निर्ने लिया है और कागजातों के अनुपस्तिती में अधिनक्रिट सरशनाओ और नेम बोर्ड को हटाने का फैसला भी लिया है इसी भी चेक और विवाद में बैंगलूरू की शिवाजी नगर में लैंप पोस्ट पर हर जिन लगाने को लेकर बीजेपी ने सवाल उठा है बीजेपी नेता बस वा गोल पाटिल यातनाला ने सोशल मीडिया पर एक फोटो पोस्ट करके पुलिस से सवाल पूछा कि क्या इस उचे लाइट पोस्ट पर हर जंडा जो दुश्मन देश का रंग है फ्लाग कोट के खलाप नहीं है उन्होंने इस हरे जंडे को तुरंथ अटाने की मांग भी की है इस पे पहले की मामना तूल पकड़ता पुलिस से सिवाजी नगर के चान्दी चौक से दरगा एससेशन की सिदूसर से बात की जिसके बास थानी लोगों ने तुरंथ हरा जंडा अटाया और इस लैंप की रंगा लहरा आगा